तो hey what's up guys, welcome back to the new video. तो गाइस जैसे कि आप सबको पता है कि samsung अपने इस मंथ में काफी अच्छे स्मार्टफोन्स जो है लॉन्च कर रही है। यहाँ पर उसने हाल ही में एक नया स्मार्टफोन लॉन्च किया जिसका नाम आपको देखने को मिलता है Samsung Galaxy A22। तो आज की इस वीडियो में बात करेंगे इसी टॉपिक के बारे में कि क्या इस डिवाइस के लिए आपको जाना चाहिए या फिर आप किसी और बेटर डिवाइस के लिए भी आप जा सकते हैं। तो अगर आपको ये टॉपिक इंटरेस्टिंग लगा है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब जरूर करना, साथ वाला बेल आइकन दबाकर ऑल पर सेलेक्ट जरूर करना ताकि आप कोई भी अपकमिंग स्मार्टफोन लीक्स मिस ना कर सकें। सो सबसे पहले ये जो Samsung Galaxy A22 है ये जो इंडिया में लॉन्च हो चुका है, इसको ऑफिशियली Samsung ने 1 जुलाई को जो है लॉन्च कर दिया था। तो यहाँ पर इसका आपको जो प्राइस देखने को मिलता है 18,000 रुपीज आपको इसका प्राइस देखने को मिलता है। तो यहाँ पर अगर बात करें इसकी डिस्प्ले के साइज के बारे में तो यहाँ पर आपको 6.4 इंचेस की super AMOLED screen with 90 hertz refreshing rate के साथ हमें देखने को मिलती है। बट यहाँ पर आपको एक 720p display देखने को, जो कि एक इतना अच्छा पॉइंट नहीं है क्योंकि इस प्राइस रेंज में आपको जो है हर एक कंपनी आपको फुल HD display provide करती है। बट यहाँ पर आपने Samsung में 720p display देखने को मिलती है। बट यहाँ पर आपको 90 hertz refreshing panel, super AMOLED screen, जो इसके काफी अच्छे आपको पॉइंट देखने को मिल जाते हैं। और वहीं पर अगर देखें इसकी बिल्ड क्वालिटी तो आपको जो है सेम एज F62 M32 जैसा यहाँ पर आपको डिजाइन देखने को मिलता था। बैक साइड में आपको क्वाड कैमरा सेटअप और फ्रंट साइड में आपको वाटर ड्रॉप नॉच देखने को मिल जाती है। और यहाँ पर अगर बढ़े इसकी परफॉर्मेंस की तरफ तो वहाँ पर आपको MediaTek Helio G80 देखने को मिलता है जो कि एक 12 नैनोमीटर टेक्नोलॉजी के साथ बेस्ड है। और इसमें आप जो है मीडियम गेमिंग आप कर सकते हैं। अगर आप इसमें आप PUBG वगैरह प्ले करना चाहते हैं लैग फ्री तो आपको स्मूथ या फिर बैलेंस पर सेटिंग रखकर आप डेफिनेटली इसमें काफी अच्छी गेमिंग कर सकते हैं। और वहीं पर इस गेमिंग को रन करने के लिए आपको 4GB RAM का सपोर्ट देखने को मिलता है और एक आपको 6GB RAM का वेरिएंट देखने को मिलता है। और यहाँ पर आपको एक 64GB 128GB variant देखने को मिलता है। तो यहाँ पर आप डेफिनेटली काफी अच्छी गेमिंग कर सकते हैं विद 90 हर्ट्ज रिफ्रेशिंग रेट के साथ। तो यहाँ पर अगर बढ़े इसकी कैमरा की तरफ तो वहां पर आपको क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है, जहां पर इसका जो मेन कैमरा आपको 48 मेगापिक्सल का, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा, 2 मेगापिक्सल का माइक्रो और एक 2 मेगापिक्सल का यहाँ पर आपको डेप्थ सेंसर देखने को मिल जाता है। और इसकी आपको जो मेन कैमरे की वीडियो रेजोल्यूशन देखने को मिलती है वो है फुल HD eight 30 FPS के साथ। तो यहाँ पर अगर बढ़े इसकी सेल्फी कैमरे की तरफ तो वहाँ पर आपको 13 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिल जाता है with video resolution of full HD at 30 FPS के साथ। तो यहाँ पर अगर बढ़े इसकी बैटरी लाइफ की तरफ तो वहाँ पर आपको जो है 5000 mAh की बिगर बैटरी लाइफ देखने को मिल जाती है और इसी बैटरी को चार्ज करने के लिए आपको 15 वाट चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिलती है। तो यहाँ पर आपको बैटरी लाइफ काफी अच्छी देखने को मिल जाती है। 5000 mAh की आप पर बैटरी लाइफ काफी अच्छी गेमिंग आप कर सकते हैं। सो ये कुछ स्पेसिफिकेशन जो कि मैं Samsung Galaxy A22 की देखने को मिलती है। ये जो डिवाइस है वो इंडिया में ऑफिशियली लॉन्च हो चुका है। तो यहाँ पर इसकी जो प्राइस है आपको 18,000 रुपीज देखने को मिल जाती है। बात करें इसकी कुछ अदर फीचर्स के बारे में तो ये जो डिवाइस आपको out of the box Android 11 के सपोर्ट में हमें देखने को मिलता है विद One UI 3.1 के साथ। और वहीं पर आपको टाइप सी पोर्ट देखने को मिल जाता है, फिंगरप्रिंट स्कैनर आपको साइड माउंटेड देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको ऑडियो जैक भी देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर एक क्वेश्चन है कि क्या इस डिवाइस के लिए आपको जाना चाहिए। अगर हम इसे कंपेयर करें Samsung के लेटेस्ट डिवाइस है जो कि हमें देखने को मिलता है Samsung Galaxy M32, तो यहाँ पर इन दोनों डिवाइस में जो डिफरेंस आपको मेन देखने को मिलता है, यहाँ पर आपको Full HD screen देखने को मिलती है M32 में, और वहीं पर आपको 720p display देखने को मिलती है A22 में। तो यहाँ पर एक और मेन ऐसा डिफरेंस है जो कि आपको काफ़ी बेनिफिट दे सकता है। यहाँ पर आपको A22 में OIS का सपोर्ट देखने को मिलता है, जो कि आपको वीडियो स्टेबलाइजेशन में काफ़ी हेल्पफुल हो सकता है। अगर आप इस फोन में वीडियोग्राफी करना चाहते हैं या आप अपनी यूट्यूब वीडियोस रिकॉर्ड करना चाहते हैं, तो आप चाहते हैं कि एक आपको स्टेबल वीडियो प्रोवाइड हो, तो वहाँ पर आपको A22 को परचेस करना चाहिए। या तो नहीं तो आप Samsung Galaxy M32 की तरफ भी आप जा सकते हैं, क्योंकि वहाँ पर आपको 64 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिलता है, बट यहाँ पर आपको A22 में 48 मेगापिक्सल का देखने को मिलता है। तो आप डिसाइड कर सकते हैं अपने यूसेज की तरफ कि कौन सा डिवाइस आपके लिए बेस्ट रहेगा। तो मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर जरूर बताना कि आप करंटली कौन सा डिवाइस यूज कर रहे हैं। तो ये थी हमारी आज। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब जरूर करना और साथ वाला बेल आइकन दबाकर ऑल पर सेलेक्ट जरूर करना ताकि आप कोई भी नोटिफिकेशन मिस ना कर सकें। तो मिलते हैं अगली बार एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye.
I think we're made of something.